Hello guys, this is Taj from Design Time. Welcome back to our channel Album Formula. तो आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं Album Formula के एक और काफ़ी शानदार फीचर के बारे में, जिसे हम कहते हैं फिल बाय सीक्वेंस ऑर्डर। ये क्या काम करता है, देखिए कि हम album designing करते हैं तो हम सबसे ज़्यादा ध्यान रखते हैं कि हमारी जो फ़ोटोज़ का सीक्वेंस है वो ख़राब ना हो, यानी जो पहली फ़ोटो है वो हमेशा पहले फ्रेम में लगे और दूसरी फ़ोटो जो है वो हमेशा दूसरी फ्रेम में लगे। इस तरीके से हम चाहते हैं कि हमारी जितनी भी पी एच डीज़ हम बनाएं, जितनी भी सीट्स हम बनाएं, उन सारी सीट्स में जो हमारी फ़ोटोज़ हैं वो सीक्वेंस के हिसाब से ही लगें, है ना। तो इसीलिए Album Formula में एक काफ़ी शानदार ऑप्शन डाला हुआ है फिल बाय सीक्वेंस ऑर्डर। ये काफ़ी शानदार ऑप्शन है और इसे यूज़ करके आपको काफ़ी मज़ा आने वाला है। तो बिना किसी देरी के आइए देखते हैं। तो यहाँ पे मैंने फ़ोटोशॉप और अपना जो software है वो दोनों ही ओपन कर लिया है और यहाँ पे एल्बम कैटेगरी में मैंने यहाँ पे कुछ इमेजेस रख ली है जिसमें मैंने ऑलरेडी नंबरिंग दे दी है, ताकि आपको ये पता चले कि जो पहली फ़ोटो है वो पहले फ्रेम में ही जाएगी और जो दूसरी फ़ोटो है वो दूसरे फ्रेम में ही जाए ना। तो इसलिए मैंने यहाँ पे कुछ फ़ोटोज़ हैं उनमें मैंने यहाँ पे नंबरिंग दे दी है और यहाँ पे टेम्पलेट के अंदर मैंने कुछ तीन टेम्पलेट्स रख लिए हैं। ठीक है, अभी ये सिर्फ डेमो के लिए है, आप जितनी चाहें उतनी रख सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैंने कुछ टेम्पलेट्स भी रख लिए हैं और कुछ फ़ोटोज़ भी रख लिए हैं। तो चलिए यहाँ से मैं कुछ टेम्पलेट्स को ओपन कर लेता हूँ। जस्ट फॉर एग्जांपल कि मुझे ये टेम्पलेट चाहिए, मैंने इसे ओपन किया, डबल क्लिक किया और यहाँ पे ये ओपन हो गया। ठीक है, लेकिन मैं इसमें चाहता हूँ कि फ़ोटो फिल करना चाहता हूँ, वो भी ऑटोमेटिक तरीके से, लेकिन साथ में मैं ये भी चाहता हूँ कि जो मेरी फ़ोटोज़ का सीक्वेंस है वो ख़राब ना हो, यानी जो पहली फ़ोटो है वो पहले फ्रेम में आए, दूसरी फ़ोटो जो दूसरे फ्रेम में आए, तीसरी फ़ोटो जो है वो तीसरे फ्रेम में आए। इस तरीके से मैं चाहता हूँ कि जो मेरे फ़ोटोज़ का सीक्वेंस है वो बिल्कुल भी ख़राब ना हो और सारी फ़ोटोज़ सीक्वेंस के हिसाब से हमारे सारे फ्रेम में फिल हो जाएं। तो देखिए यहाँ पे हमारे जो software है इसमें काफ़ी शानदार ऑप्शन दिया हुआ है। जैसे ही आप राइट क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपको ऑप्शन दिखता है फिल बाय सीक्वेंस ऑर्डर। ठीक है, अगर आप इसका यूज़ करते हैं तो देखिए आपको कैसे करना है, आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है, बस आपको यहाँ पे राइट क्लिक करना है, किसी भी खाली एरिया पे राइट क्लिक करना है, एक पीएचडी ओपन कर लेना है सबसे पहले और यहाँ पे किसी भी खाली एरिया पे राइट क्लिक करना है और fill by sequence order button पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे वो पीएचडी के अकॉर्डिंग जितने भी पीएचडी में फ्रेम्स हैं उसके अकॉर्डिंग यहाँ से फ़ोटोज़ को सिलेक्ट करेगा और वन बाय वन और सीक्वेंस के साथ यहाँ पे देखिए सारी फ़ोटोज़ को वो फिल करने लग जाएगा। देखिए पहली फ़ोटो जो है वो पहले फ्रेम में आई, दूसरी फ़ोटो जो है वो दूसरे फ्रेम में आई, तीसरी फ़ोटो तीसरे फ्रेम में आई, चौथी फ़ोटो जो है वो चौथे फ्रेम में आई, पांचवी फ़ोटो जो है वो पांचवें फ्रेम में आई, छठवीं फ़ोटो जो है वो छठवें फ्रेम में आई और सातवीं फ़ोटो देखिए सातवें फ्रेम में आई। इस तरीके से अगर आप काम करते हैं तो आपके जो फ़ोटो का सीक्वेंस है वो बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा और आपका जो डिज़ाइन है वो काफ़ी ज़्यादा और अच्छा दिखने लगेगा। तो आइए कुछ और यहाँ से हम टेम्पलेट्स ओपन कर लेते हैं। चलिए मैं एक ये टेम्पलेट भी ओपन कर लेता हूँ और साथ में ये टेम्पलेट भी ओपन कर लेता हूँ। मैंने यहाँ से तीनों टेम्पलेट्स ओपन कर लिए और एक में मैंने ऑलरेडी फ़ोटो फिल कर दिया है और अब मैं इसमें फ़ोटो फिल करना चाहता हूँ। तो मैं वापस यहाँ पे फ़ोटोज़ कैटेगरी में गया और यहाँ पे देखिए अब जितनी भी फ़ोटोज़ यूज़ हो गई हैं वो ऑटोमेटिक यहाँ पे मार्क हो गई हैं। अब वापस से अगर मैं यहाँ पे राइट क्लिक और fill by sequence order button पे क्लिक करूँगा तो जितनी फ़ोटोज़ यूज़ हो गई हैं उसके बाद की जितनी फ़ोटोज़ हैं वो फ्रेम के अकॉर्डिंग यहाँ पे ओपन होती जाएंगी और वन बाय वन सीक्वेंस के हिसाब से इसमें फिल होती जाएंगी। ये देखिए सारी photos one by one open होती जा रही हैं और सीक्वेंस के हिसाब से अपने फ्रेम में फिल होती जा रही हैं। चलिए सेम तरीके से हम एक बार इसमें भी करके देख लेते हैं। मैंने इसको भी ओपन किया यहाँ पे और यहाँ पे वापस से मैं यहाँ पे राइट क्लिक किया। देखिए जितनी भी फ़ोटोज़ हमारी यहाँ पे यूज़ हो गई हैं वो सारी यूज़ जो है यहाँ पे मार्क हो गई हैं। जितनी भी फ़ोटोज़ हमने यूज़ किया है वो सारी की सारी फ़ोटोज़ यहाँ पे मार्क हो गई हैं ऑटोमेटिक, ठीक है। और उसके बाद जब भी हम यहाँ पे राइट क्लिक करके fill by sequence order button पे क्लिक करते हैं तो ये क्या करता है, जितनी फ़ोटोज़ हमने ऑलरेडी यूज़ कर ली है उसके बाद की फ़ोटोज़ को ऑटोमेटिक उठाता है फ्रेम के अकॉर्डिंग, कितने फ्रेम्स हैं उसके हिसाब से यहाँ पे फ़ोटो उठाता है और वन बाय वन सीक्वेंस के हिसाब से फ़ोटोज़ को फ्रेम में फिल करता जाता है। चलिए हम एक बार और करके देखते हैं। मैंने यहाँ पे राइट क्लिक किया और fill by sequence order button पे क्लिक कर दिया। जैसे मैंने इस बटन पे क्लिक किया, देखिए सारी फ़ोटोज़ जो है वो वन बाय वन ओपन होती जा रही हैं और यहाँ पे अपने अपने फ्रेम में वो फिल होती जा रही हैं। इस तरीके से अगर आप काम करते हैं तो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगी अपने काम को इम्प्रूव करने की। ये देखिए यहाँ पे सारी फ़ोटोज़ जो हैं वो यहाँ पे ऑटोमेटिक फिल हो चुकी हैं और सारी फ़ोटोज़ जो हैं वो सीक्वेंस के हिसाब से ही फिल हुई हैं, है ना। ये देखिए जो ये वाली फ़ोटो थी वो यहाँ पे आ गई, ये जो ये वाली फ़ोटो थी वो यहाँ पे आ गई। तो आज की वीडियो के लिए इतना ही। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया और हमारे इस software का ये ऑप्शन अगर आपको पसंद आया, फिल बाय सीक्वेंस ऑर्डर का ऑप्शन अगर आपको पसंद आया, तो मेक श्योर इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। और अगर आपको software से रिलेटेड कोई भी जानकारी चाहिए तो आपको डिस्क्रिप्शन में सारी डिटेल मिल जाएगी, सारे numbers मिल जाएंगे, आप उनमें call करके जो भी डिटेल्स चाहिए, जो भी जानकारी चाहिए वो ले सकते हैं। Thank you for watching.